हेलो फ्रेंग्स, विल्कम टू आर चैनल, लर्निंग नोट बूक, तो फ्रेंग्स, ये है वर्ल्ड मैप, तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी, दुनिया के 7 कॉंटिनेंट्स, 5 ओशन्स, और लाटिटूद्स एंड लॉंगिटूद्स, तो इस वीडियो में मैं आपको सभी 7 कॉंटिनेंट्स के बारे में बताऊंगी, हम देखेंगे कि कौन सा सबसे बड़ा कॉंटिनेंट है, और कौन सा सबसे छोटा कॉंटिनेंट है, हम इन कॉंटिनेंट्स को उनके एरिया के हिसाब से, पॉपलेशन के हिसाब से भी देखेंगे, फिर हम बात देखेंगे latitudes और longitudes पर, तो इसमें हम देखेंगे कौन से important latitudes और longitudes हैं और वो कैसे हमारी अर्थ को divide करते हैं, so let's start with the first topic and learn about seven continents और हम इनको arrange भी करेंगे from largest to smallest, तो देखेंगे, सबसे पहला continent है ये Asia, इसके बार next continent is Africa, then this one is Europe, और ये है North America, और ये continent है South America, और फिर यहां नीचे जो हमेशा बर्थ से ठका रहता है, इस continent को कहते हैं Antarctica, और फिर है ये Australia, तो देखेंगे, ये है seven continents of the world, आईए इनको एक बार दुबारा देखते हैं, ये continent है Asia, ये है Africa, ये है Europe, ये continent कहलाता है North America, फिर है यहां South America, और नीचे की तरफ है Antarctica, और फिर है ये छोटा सा continent Australia, और फिर है ये चोटा सा continent Australia, अब अगर हम इन सभी continents के area, यानि इनके शित्रफल की बात करें, तो देखते हैं कि कौन सा इन में से सबसे बड़ा continent है, और कौन सा इन में से सबसे छोटा continent है, देखिए सबसे बड़ा, यानि largest continent है Asia, फिर Asia के बाद दूसरे नंबर पर आता है ये Africa, अब यहां से आप सीधे चलिए इदर, और तीसरे नंबर पर आता है area wise North America, फिर उसके नीचे South America है, जो चौथे नंबर पर आता है, फिर South America से छोटा continent है Antarctica, और फिर आप देखिए अब कौन से दो continents ले गए हैं, यॉरप और Australia, इनको देखने से ही पता चल रहा है हमें, कि यॉरप छटे नंबर पर आएगा और सबसे छोटा continent है हमारा Australia, आएए फ्रेंग्स, एक बार ये area wise जो continents हमने लगाए हैं, इनको दुबारा देख लेते हैं, कैसे हम map में चले हैं, ये दुबारा देख लेते हैं, इससे आपको याद हो जाएगा, कोई ट्विक लगाने की जुरत नहीं है, बस अपना ध्यान यहाँ पर दीजिए, कि कैसे हम map में मूव कर रहे हैं, देखे, सबसे बड़ा continent है Asia, फिर हम Asia से इदर सीधा Africa की तरफ आए, फिर हम और सीधा आगे गए, North America, फिर North America से नीचे आए, फिर South America से नीचे आए, Antarctica की तरफ, और फिर जब Antarctica तक हम आगए हैं, हमारे पास दो continents बचते हैं, Europe और Australia, वो अभी मैंने आपको बताया था, कि ये common नहीं हम जैसे-जैसे map पे move करें हैं, वो चीज़ ध्यान में रखेंगे, अब friends हम देखेंगे, कि कौन से continent की सबसे ज़्यादा population है, और कौन से continent की सबसे कम population, तो आईए, इनको population wise देखते हैं सभी continents को, तो देखिए, सबसे ज़्यादा population है, एशिया की, हमने पढ़ा था, क सबसे बड़ा continent भी एशिया है, तो उसकी population भी सबसे ज़्यादा है, फिर दूसरे नंबर पर हमने area wise देखा था, कि एफरिका है, तो अभी भी population wise भी दूसरे नंबर पर एफरिका ही है, फिर friends हम area wise में कहां गए थे, हम यहां से सीधा गए थे, North America की तरफ, पर ऐसा नहीं है population wise, population wise तीसरे नंबर पर आता है, यॉरप, अब यॉरप के बार हम सीधे आ जाएंगे, North America की तरफ, तो चौते नंबर पर population wise आता है, North America, फिर हम North America से नीचे जाएंगे, South America की तरफ, ठीक है, तो पांचवे नंबर पर है, South America, अब देखिए, दो continents बच गए है, Australia और Antarctica, तो हम कह जाएंगे, common sense क्या कहती है, ज्यादा population किसकी होगी, Australia की या Antarctica की, obviously Australia की, ठीक है, क्योंकि Antarctica तो सारा टाइम ही, आई से covered रहता है, वहाँ पर population बहुत कम है, तो छटे नंबर पर Australia आता है, और सबसे छोटा population wise है, Antarctica, So let's revise this once more, population wise, देखिए, जैसे हमने area wise start करा था, population wise भी हमें वैसे ही start करना है, Asia की सबसे जादा population है, फिर हम area wise एफरिका में गए थे, उसी तरह से, आफरिका की population दूसरे नंबर पर ही है, अब change आता है, कि area wise हम third number पर North America की तरफ गए थे, पर population wise हम third number पर Europe की तरफ जाएंगे, फिर हम वही अपना route फॉलो करेंगे, North America, फिर उससे नीचे आएंगे, South America, और फिर हमें पता है, कि उससे कम population है, Australia की, और फिर सबसे कम population है, Antarctica, ठीक है, Now, we will learn five oceans of the world, यानि दुनिया के पाँच महा सागर सीखेंगे हम, और हम उनको ये भी देखेंगे उन में से कि कौन सा सबसे बड़ा ocean है, और कौन सा सबसे छोटा ocean है, तो अपने world map को हम दुबारा लियाते हैं, ये है हमारा world map, अब देखते हैं यहाँ पे five oceans को, तो यहाँ पर है Pacific Ocean, अब देखिए, यहाँ पर मैंने दो जगा Pacific Ocean लिखा है, तो क्या दो ocean specific oceans हैं? नहीं, ऐसा नहीं है, Pacific Ocean एक ही है, पर क्योंकि ये एक world map है, तो यहाँ पर हमने दो जगा Pacific Ocean लिखा है, देखिए जो हमारी earth है, वो round है, आपने globe तो देखा ही होगा, globe भी round होता है, तो यह सारा Pacific Ocean एक ही है, पर since it is a world map, यह एक surface, plane surface है, तो इसलिए हमने यहाँ पर दो जगा Pacific Ocean लिखा है, पर reality में एक ही Pacific Ocean है, फिर देखिए, यहाँ पर है Atlantic Ocean, फिर देखिए, next ocean जो इदर की तरफ है, वो है Indian Ocean, यही एक ऐसा ocean है, जिसे country के नाम से नेम करा गया है, इंडिया हमारी country है, तो उसके नाम पर Indian Ocean, फिर नीचे आईए, इस तरफ, नीचे की तरफ है Southern Ocean, कई books में इस ocean को Antarctic Ocean भी बोला गया है, तो एक ही है यह ocean, Southern Ocean भी कह सकते हैं, और इसको Antarctic Ocean भी, फिर next ocean, जो उपर की तरफ है, उसे कहा जाता ह है Arctic Ocean, तो यह है 5 Oceans, यानि दुनिया के 5 महा साग, दुबारा से मैं आपको यह दिखा देती हूँ, कौन-कौन से Oceans है, यह है Pacific Ocean, फिर इदर की तरफ है Atlantic Ocean, then we have Indian Ocean, फिर नीचे की तरफ है Southern Ocean, और सबसे उपर है Arctic Ocean, तो यह है दुनिया के 5 महा साग, अब बात आती है, largest to smallest, देखें, largest to smallest के लिए 4-5 parameters होते हैं, कौन-कौन से, area, volume, depth-wise, and coastal line-wise, तो area का क्या मतलब होता है, area का मतलब शेत्रफल, यानि हर एक ocean का कितना शेत्रफल है, उसके हिसाब से हम इनको arrange करेंगे, फिर next, volume, volume यानि कि उन वो कितना water है, उनमें, कितना पानी है उनमें, फिर है depth-wise यानि ocean की कितनी घेराई है, कितनी depth है, और चौता perimeter है, coastal line, coastal line यानि उनकी तटिये रेखा, ये देखें, ये सारी क्या है, उनकी coastal line है, तटिये रेखा, तो किस ocean की सबसे बड़ी तटिये रेखा है, किस की सबसे छोटी coastal line है, उसके हिसाब से हम इनको arrange करेंगे, तो friends ये जो पहले 3 parameters है area, volume और depth wise तो इन 3 parameters में अब हम largest to smallest oceans को arrange करेंगे और एक बात मैं पहले ये आपको बता दू कि इन 3 parameters में ये sequence same रहेगी सिर्फ coastal line wise है जो change होईगी उसको हम बाद में देखेंगे पहले हम area, volume और depth wise इन oceans को arrange कर देते हैं तो देखें सबसे बड़ा ocean कौन सा है Pacific ocean यही area wise सबसे बड़ा है, volume wise भी यही बड़ा है और depth wise भी यही बड़ा है फिर next ocean आता है Atlantic ocean फिर तीसरे number पर ocean आता है Indian ocean उससे छोटा ocean है Southern ocean और सबसे छोटा ocean है Arctic ocean यही अभी मैंने आपको sequence बताई थी पहले जब मैं आपको बता रही थी oceans के बारे में कौन-कौन से 5 महा सागर है देखें वो ही सारी sequence है इनकी area volume और depth wise में तो हम सबसे पहले start करेंगे Pacific ocean से फिर हम सीधा यहां Atlantic ocean की तरफ जाएंगे फिर हम नीचे Indian ocean की तरफ जाएंगे और फिर उससे नीचे सदन ocean की तरफ और फिर बिलकुल उपर Arctic ocean की तरफ So remember Pacific ocean is the largest ocean and Arctic ocean is the smallest ocean अब next हम बात करते हैं coastal line की अब coastal line wise जब हम इन oceans को arrange करते हैं तो इन में बस एक छोटा सा change आता है Let's see क्या change आएगा तो सबसे बड़ा जो ocean coastal line wise है वो Pacific ocean ही है उसके बार next Atlantic ocean ही है जैसे अभी हमने sequence देखी थी वो ही चल रही है अभी तक फिर थर्ड नंबर पर Indian ocean ही है यानि 1, 2 और 3 यही sequence सेम है अभी तक जो हमने area volume और depth wise देखी थी coastal line wise भी वो ही sequence है Change कहां आता है Change आता है कि next Southern ocean होगा या Arctic ocean होगा देखिए friends आप यह Arctic ocean की तरफ देखिए यह जो land mass है यहाँ जादा है तो जो coastal line है इस तरफ जादा है as compared to Southern ocean Southern ocean में सिर्फ Antarctica ही है तो इसलिए Arctic ocean आता है चौथे नंबर पर और Southern ocean आता है फिफ्ट नंबर पर तो यही change है coastal line wise बाकी first three वही रहेंगे last होता है Southern ocean अब next friends मैं आपको कुछ terms बताने वाली हूँ continent से रिले यह terms I'm sure आपने सुनी तो होगी बड़ शायद आपको इनका specific meaning ना पता हो तो आईए उन terms को समझते हैं पहली term है Eurasia अब Eurasia किसे कहते हैं देखिए अभी हमने दो continents पड़े थे Europe और Asia अब इन दोनो regions को मिलाकर एक term बनी है Eurasia देखिए Eurasia कोई separate continent नहीं है यह किसी continent को नाम नहीं दिया है यह सिर्फ इन दोनो regions के बारे में बात करने के लिए अगर हमें इकटे इनके बारे में बात करनी होती है तो हम इनको बोलते हैं Eurasia देखिए अगर आप ध्यान से देखें तो यह दोनों ही एक ही landmass है Europe और Asia का landmass एक ही है बस इनको यह दोनों को divide करती है यह line और यह line क्या है? यह line है Eural Mountain Eural Mountains के इस तरफ Europe है और उसके दूसरी तरफ Asia है और दोनों को मिलाकर क्या कहा जाता है Eurasia अब next term है Ochenia तो देखिए Ochenia में क्या क्या होता है Ochenia में Australia है और Australia के आसपास बहुत सारे islands है तो Australia और वो बहुत सारे islands मिलकर बनाते हैं Ochenia जैसे कि इसमें आता है Melanesia, Micronesia, Polynesia ऐसे और भी बहुत सारे regions हैं जो Ochenia के पार्ट होते हैं यह सारी details फ्रेंट्स में आपको और डिटेल में आपको जब पढ़ाऊंगी जब मैं Australia as a continent एक separate video बना तो अभी के लिए आपसे वितना समझ लीजिए कि जो Ochenia यह एक term है यह कोई एक separate continent नहीं है यह सिर्फेक एक term है जिसमें Australia और उसके आसपास के बहुत सारे islands आते हैं अब third term है Americas तो देखिए friends यहाँ पे आपको यह दो दिख रहे हैं continents North America और South America तो यह दोनों यह आपस में जुड़े हुए हैं देखिए इनका land mass यहाँ से connected है तो इन दोनों को मिला कर एक term बनाई गई है जिसे कहा जाता है Americas याद रखिए कि यह Americas करके कोई separate continent नहीं है यह सिर्फेक term यूज होती है सिर्फेक नाम दिया गया है North America और South America को मिला तो यह तीन नई terms मैंने यहाँ आपको बताई है Eurasia, Oceania and Americas Friends, अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे like करना ना भूले अब हमारा next topic है Latitudes and Longitudes Friends, देखिए यह Latitudes और Longitudes बहुत ही important है सबसे पहले तो यह बात समझ लीजिए कि यह actual lines नहीं है यह imaginary lines है जो हमने बनाई हुई किसले बनाई हुई है locations को identify करने में अब जैसे आपने अपने घर की location किसी अपने friend को भेजनी है तो आप उसको अपनी location send करते हैं तो यह latitude और longitude ही help करवाता है उस location को identify करने में GPS हम use करते हैं whenever we are driving or we are using a taxi तो वो GPS आपको दास्ता बताता है आपका way बताता चला जाता है तो longitudes और latitude बहुत important है locations को identify करने के लिए तो आईए friend सबसे पहले हम latitude के बारे में पढ़ें देखिए सबसे important latitude होता है equator जो zero degree पे होता है यह earth के बिल्कुल center से जा रहा होता है और हमारी earth को दो equal parts में divide करता है उपर के part को कहते है northern hemisphere और नीचे के part को कहते है southern hemisphere अब देखिए आप continents को देखिए North America जो है वो completely northern hemisphere में है Asia भी almost northern hemisphere में है और पीछे Europe भी completely northern hemisphere में है पर अगर हम Africa की बात करें तो वो कुछ northern hemisphere में है उसका area और कुछ southern hemisphere में है इसी तरह से South America भी mostly southern hemisphere में है पर कुछ उसका area northern hemisphere में है बट Australia और Antarctica दोनों ही completely southern hemisphere में है तो ये सारी चीज़े आपको पता होनी चाहिए क्योंकि ये exam point of view से बहुत important है exam में आपसे पूछा जा सकता है इस पर questions आ सकते हैं कि ऐसा कौन सा continent है जो बिलकुल northern hemisphere में है या ऐसे कौन से continents हैं जो बिलकुल southern hemisphere में है या ऐसे कौन से continents है जो दोनों hemispheres में है तो ये important है इसलिए मैंने आपको यहां बताए है now let's get back to our latitude तो अब equator को base बना कर अगर हम all parallel lines draw करें उपर भी और नीचे भी देखिए उपर भी और नीचे भी और हम ऐसी parallel lines draw करते जाएं उपर north pole तक और नीचे south pole तक तो ये सभी lines कहलाती है latitudes ठीक है ये parallel lines होती है ये एक दूसरे को नहीं काटती है अब इनी latitudes को देखिए earth पर तो ये देखिए ये equator है जिसने divide करा है earth को दो equal parts में अब देखिए इसके parallel कैसे ये उपर latitudes run कर रहे है बिल्कुल parallel है इसके ठीक है तो ये ऐसे north pole तक सारे latitudes उपर की तरफ जा रहे है और इसी तरह से equator के नीचे भी parallel lines है ये देखिए और ये कहां तक जा रही है ये south pole तक जा रही है तो equator के उपर वाले part में जब हम latitudes draw करते है तो जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि ये जो equator है ये बहुत important latitude है इसके अलावा भी कुछ और important latitudes है वो देख लेते हैं Tropic of Cancer at 23 1.5 degree north next important latitude is Tropic of Capricorn at 23 1.5 degree south फिर है Arctic Circle at 66 1.5 degree north and Antarctic Circle at 66 1.5 degree south तो ये 5 important latitudes है ये आपको पता होने चाहिए क्योंकि इन पर काफी सारे questions बनते हैं और exam point of view से बहुत important है इनको याद रगना जैसे कि ये question मैं आपको अभी बता देती हूँ ऐसा कौन सा continent है जिस पे से Tropic of Cancer equator और Tropic of Capricorn तीनों ही पास करते हैं कौन सा ऐसा continent है येस, it is Africa तो ऐसे questions exam में पूछे जाते हैं तो friends आपको ये याद रखना होगा कि ये जो 5 main latitudes है ये किन-किन continent से पास करते हैं फिर next अब हम समझेंगे longitude तो जो सबसे important longitude होता है वो है prime meridian जो है zero degree ये prime meridian earth को दो equal parts में divide कर रहा है western hemisphere में और eastern hemisphere में देखें अभी जैसे हमने lackitudes देखे दे कि वो imaginary lines होती हैं ऐसे ही longitudes भी imaginary lines ही होती है longitudes देखने में ऐसी होती हैं देखें ये parallel नहीं होती है latitude की तरह ये ऐसी होती है उपर से जाकर ये north pole में मिलती है और नीचे से जाकर ये south pole में मिलती है तो ये latitude की तरह parallel नहीं होती है देखें आप इदर ध्यान से देखें ये चो longitudes हैं इनके बीच का distance सबसे maximum कहां पर है center में है और जैसे जैसे ये poles की तरफ चाहे वो north pole हो चाहे वो south pole हो poles की तरफ move करती है इनके बीच का distance कम होता चला जाता है ये सारी की सारी जाकर north pole पर touch करती है और नीचे south pole पर touch करती है तो ये था longitudes और latitude अब friends अगर हम सबसे important longitude prime meridian को ले ले और सबसे important latitude equator को ले ले तो देखिए ये दोनो imaginary lines एक point पर intersect करी है यहां मिल रही है तो ये area ये ocean है कौन सा ocean बताया था मैंने आपको ये Atlantic ocean तो ये Atlantic ocean में कहीं जाकर मिल रही है आए इस area को थोड़ा सा zoom करते है देखिए इस जहां पर intersect हो रही है उस area को कहा जाता है gulf of gill अब इस particular point को क्या कहा जाता है जहां पर intersect कर रही है ये एक imaginary island है जिसको नाम दिया गया है null island यहां पर कोई जमीन नहीं है बस ये imaginary island है जिसको कहा जाता है null island तो ये important है आपके लिए याद रखना कि ये कहां पर intersect होती है उस area को क्या कहा जाता है gulf of gilly और इस point को क्या कहा जाता है null island तो friends ये थी हमारी वीडियो basics of world map पर जिसमें हमने 7 continents, 5 oceans और longitudes और latitudes के बारे में पढ़ा अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे like जरूर करे, thanks for watching see you in the next video, bye bye